हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सबका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ veg mayo sandwich recipe, जो बहुत ही इजी है और कुछ ही मिनटों में आप बाज़ार से भी अच्छा सैंडविच जो है घर पर ही बना सकते हैं। और सैंडविच जो है वो सबका फेवरेट होता है और बच्चों का भी काफ़ी फेवरेट होता है। और veg mayo sandwich जो है वो इतना हेल्दी और टेस्टी बनेगा कि बच्चे बार बार आपसे बोलेंगे उसी को बनाने के लिए। और ये हेल्दी भी है और टेस्टी भी है। जब आप ग्रिल सैंडविच खाने का मन ना हो तो इसको बनाएँ और ये कुछ ही मिनटों में तैयार हो जाते हैं। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हमें क्या करना है, आप कोई भी ब्रेड ले लीजिए, हमें उसके कॉर्नर रिमूव करने पड़ेंगे। तो यहाँ पर मैंने नॉर्मल ब्रेड ही लिए हैं, सैंडविच ब्रेड जो मार्केट में मिलते हैं। और इस तरीके से चारों तरफ से जो इसके कॉर्नर थे ब्राउन वाले, उनको मैंने रिमूव कर लिया और अब ये सिर्फ वाइट ब्रेड हमारा बचा हुआ है। तो चलिए अब मैं बाकी के इंग्रेडिएंट भी आपको बता देती हूँ जो हमें चाहिए। तो ब्रेड तो आपको पता ही है कि हमने उसके चारों कोने रिमूव करके ले लिए हैं। इसके साथ ही हमें चाहिए खीरा, जो कि मैंने पतली पतली स्लाइसेस में काट लिया है। पतली पतली स्लाइसेस में ही अनियन कटी हुई, कुछ मैंने टमाटर के पीसेस लिए हैं और ग्रीन चटनी और साथ में ये पिज़्ज़ा और सीजनिंग सॉस ली है। और यहाँ पर आप कोई भी वेज मायो यूज़ कर सकते हैं, मेयोनीज़ यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने फन फूड की मेयोनीज़ यूज़ की है और साथ में हमें थोड़ा सी केचप चाहिए। तो हमारे खीरे जो हैं उनकी हमें बिल्कुल पतली सी लेयर काटनी है। जितनी पतली होगी उतना ही अच्छा हमारा सैंडविच बनेगा। टमाटर की भी पतली लेयर काटनी है और यहाँ पर जो अनियन है उनकी पतली लेयर काटने के बाद ऐसे मैंने उनके रिंग बना लिए हैं और लच्छे से बना लिए हैं। तो चलिए अब हम बनाना शुरू करते हैं अपनी रेसिपी। तो सबसे पहले हम एक ब्रेड लेकर उस पर एक तरफ हम अपनी ये ग्रीन वाली जो चटनी है वो लगाएंगे। ये मैंने घर पे ही प्रिपेयर की है। इसको मैंने सिर्फ हरा धनिया और हरी मिर्च और नमक डाल के प्रिपेयर किया है। तो इस ब्रेड पे मैंने अच्छे से एक तरफ ग्रीन वाली चटनी लगा ली है। अब हम दूसरा ब्रेड लेंगे और उसके एक साइड जो हमारी मेयोनीज़ है उसको अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, कुछ इस तरह से मैंने इस ब्रेड पर अच्छे से मेयोनीज़ लगा ली है। और इसको लगाने के बाद जो हमारा ग्रीन चटनी वाला ब्रेड है उस पर हम थोड़ी सी जो हमारी पिज़्ज़ा सीजनिंग थी या मसाला है आपके पास चाट मसाला, आप वो भी स्प्रिंकल कर सकते हैं। तो थोड़ा सा मैंने ये स्प्रिंकल किया है इस पर। और इसके बाद मैं अब अपनी जो सैलेड की लेयर है वो करूँगी। सबसे पहले इस वाले पर मैंने खीरे की जो स्लाइसेस है वो रखी हैं और उसके बाद मैं कुछ अनियन के जो रिंग्स मैंने बनाए थे उनको रखूँगी। और आप इसी तरह से इसको लेयर कर लीजिए, कुछ खीरे और कुछ अनियन की रिंग्स लगाकर। तो उसके बाद इस पर हम दोबारा से चाट मसाला या जो हमारी पिज़्ज़ा या मसाला सीजनिंग है हम उसको थोड़ा सा हल्का सा इस पर दोबारा से स्प्रिंकल करेंगे, ताकि उससे जो हमारी सैलेड है, ये जो खीरे और प्याज हमने लगाए हैं, इनमें भी मसाले का टेस्ट आ जाए। इसके बाद हमने जिस ब्रेड पर मायो लगाया था उस ब्रेड को लेकर हम इस तरीके से ऐसे उल्टा रख देंगे।
अब इसके एक तरफ मायो ऑलरेडी लगा हुआ है तो हम फटाफट इसके दूसरी तरफ भी मायो लगा लेंगे, क्योंकि दोनों तरफ मायो लगाने के बाद इसका काफ़ी ज़्यादा क्रीमी टेक्सचर आएगा हमारे सैंडविच का। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं ये दूसरी तरफ भी मायो अप्लाई कर लेती हूँ। मेयोनीज़ आप अच्छे से लगाएं क्योंकि इसमें ज़्यादातर मेयोनीज़ का ही टेस्ट आता है सैंडविच में। अगर आपको ज़्यादा पसंद नहीं है तो आप इसको कम भी लगा सकते हैं। तो इसके बाद हम दोबारा से थोड़ा सा जो हमारा मसाला है उसको स्प्रिंकल करेंगे, क्योंकि उसके साथ मायो काफ़ी अच्छी लगती है, टेस्टी लगती है। और यहाँ पर हम इस वाली लेयर पर थोड़े से टमाटर की स्लाइसेस रखेंगे और दोबारा से और कुछ अनियन की रिंग्स हम टमाटर के साथ यहाँ पर रखेंगे, क्योंकि वो भी काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगती हैं सैंडविच में। तो यहाँ पर मैं ये दो ही स्लाइसेस यूज़ करूँगी क्योंकि ये दो ही काफ़ी हैं। और इसके साथ मैंने कुछ अनियन की रिंग्स रख दिए हैं और इन पर अब मैं दोबारा से अपना जो मसाला है वो स्प्रिंकल करूँगी ताकि इन पर भी थोड़ा सा मसाला लग जाए। और अब हमें अपनी थर्ड वाली ब्रेड लेनी है और उस पर जो हमने केचप ली थी उस केचप को अप्लाई करना है। तो देखिए इस तरीके से मैंने इस पर चारों तरफ अच्छे से केचप अप्लाई कर ली है। और अब हमारे ये सैंडविच का लास्ट स्टेप है, इसको हम अप्लाई करने के बाद इस तरीके से उल्टा करके अपने सैंडविच पर रख देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा जो सैंडविच है वो रेडी हो चुका है, बिल्कुल बहुत ही यमी और टेस्टी है। अब इसको आप जिस भी शेप में काटना चाहें, अगर आप स्ट्रेट काटना चाहते हैं या इस तरीके से या सैंडविच शेप में आप ऐसे काट सकते हैं। मैं इसको ऐसे स्ट्रेट शेप में काट रही हूँ, तो आपको जो भी शेप पसंद है आप वो इसमें काट सकते हैं या ऐसे भी यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, कितनी झटपट हमारा सैंडविच रेडी हो गया है, जो खाने में टेस्टी तो है ही, साथ में हेल्दी भी है। और सैंडविच के साथ साथ बच्चे सैलेड भी खा रहे हैं जो उनकी हेल्थ के लिए अच्छी है। तो आप भी इसको ज़रूर बनाइए। और ये देखिए हमारी तीनों लेयर कितनी अच्छे से साफ़ और क्लियर नज़र आ रही हैं। और ये थ्री लेयर का सैंडविच बहुत ही यमी और क्रीमी है, टेस्टी है। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको मेरी रेसिपी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको न्यू रेसिपी सबसे पहले मिलती रहे। और अगर आपको पसंद आई तो please like, share and comment. मैं आपको दोबारा से नेक्स्ट रेसिपी के साथ मिलती हूँ, तब तक के लिए tata, bye bye, thank you.